Hello, welcome to Aurobind Singh Academy. We are discussing integration and this is a video lecture 9. I hope you have already watched part 1 to part 18 before watching part 9. हम लोग बात कर रहे हैं integration में, integration by special function. और integration of special function की बात कर रहे हैं, उसमें कुछ हुमुले पिछली दिन सिखाया था. आपको उमीद है कि आप याद कर आए होंगे. और अगर याद करके आए हैं तो उस पे questions करते हैं पहले formula का एक बार विवाई जिन करवाते हैं यह हमने formula पिछले दिन आपको बताया था कि इन formula का इस्तमाल करना है कि under root a square minus x square under root x square minus a square under root a square plus x square इस type का हो तो हमें कैसे question करना है ठीक है आज हम इसको थोड़ा extend करते हैं इसमें एक दो application सीखते हैं उसके बाद थोड़ा और आगे बढ़ते हैं बात करते हैं तो पहला यह है कि formula में पहला question लेते हैं integration of 3 minus x square इसको आप क्या लिख सकते हो इसको आप लिख सकते हो under root 3 का square minus x square और पूरे का under root थोड़ा स्केंजेस्टेड हो रहा है साब साब लिख दो under root यह होगा under root 3 का square minus x square dx formula हमारा क्या कहता है x by 2 जो है वो यानि यह ही चीज यह चीज का मतलब यह चीज 3 minus x square plus a square by 2 a square का मतलब 3 3 by 2 अगर यह denumerator में होता तो क्या integration होता sin inverse x by root 3 होता plus c तो आप इस तरीके से कर पाएंगे दूसरा question एक लेते हैं यह है x square minus 9 कुछी स्कार का तो क्या करेंगे इसको इसको solve करने के लिए आपको क्या करना होगा यही लिख देंगे x square under root x square minus 3 square dx और इस formula को फिर हम लिखें तो क्या लिखेंगे x by 2 जो है वो यानि x square minus 9 minus है यह square तो a square by 2 अगर यह denumerator में होता x square minus a square तो इसका क्या integration होता तो देखें यह denumerator में होता तो इसका integration होता है log of x plus जो है वो तो x square minus 9 plus c तो देखें कि आप formula याद रहें तो यह 2-2 second का काम है और objective exam अगर आप दे रहोंगे तो उसमें तो यह आप function का type देखेंगे और answer का type देखेंगे और आसानी से आप ठीक कर सकते हैं कि कौनस answer होगा कौनस answer नहीं होगा और पटाप पटाप का answer मिल जाएगा अगर मैं लिजए मैं एक और question ले लूँ इस तरह का यह लिखा है 4x square plus 1 अब इसमें क्या करोगे इसमें आप लिखोगे कि इसको आप लिख सकते हैं कैसे इसको आप लिख सकते हैं 2x का square my plus 1 का square इस तरह से अब इसमें क्या होगा कि आपको answer लिखते से मैं थोड़ी सा उठानी बरतनी होगी क्यों क्योंकि यहां पे x का coefficient है तो आप यहां तो दो तरीके हैं यहां तो x का coefficient को पहले ही unity बना लो और उसके बाद answer लिखो आप बहतर वही रहेगा क्योंकि इसमें आपको x के coefficient से divide करना पड़ेगा तो आपको सला यह दे रहा हूँ कि इसमें x square के coefficient को unity बना लो यानि 4 को बाहर निकाल लेंगे तो क्या हो जाएगा 2 और अंदर में क्या बच जाएगा x square plus यह 1 by 2 का square यह भी बच जाएगा ऐसे आप लिख सकते हैं दोनों तरीके बता दूँगा कोई tension नहीं है तो यह हो गया 2 बाहर अब क्या लिखेंगे x by 2 जो है वो लिख दो x square plus 1 by 4 ठीक है plus a square by 2 यानि a square कितना हो गया 1 by 4 1 by 4 by 2 क्या हो जाएगा 1 by 8 और इसका अगर d numerator में होता तो क्या integration होता तो x plus under root y x square plus 1 by 4 plus c आंसर हो गया अब इसको थोड़ा simplify करके अगर आप लिखेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह 2 से multiply कर उतकट जाएगा वैसे तो यह LCM लेंगे तो 4 x square plus 1 हो जाएगा 2 बाहर आजाएगा 2 यहाँ पर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 4 ठीक है तो इस तरीके से यह हो जाएगा कि x by 4 यहाँ पर आजाएगा 2 x by 2 कैसे तो हम यहाँ करना यह है कि 2 x लिखते हैं यहाँ पर और 2 x by 2 और x के coefficient से फिर डिवाइड करते हैं थे बाई 2 तो क्या हो जाता नीचे 4 हो जाता कि नहीं हो जाता बताइए तो इस तरीके से यह question में कर सकते हैं कि 2 x के coefficient से डिवाइड कर देंगे answer आ जाएगा वही पुराने वली बात जो पहले सिखा रखा है कि जब भी अगर आप बहतर होगा कि x square के coefficient को unity बनाके फिर formula लगा दो अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप इसको 2 x का whole square लिख दो लेकिन ध्यान रहे कि जहां जहां integration करोगे वहां वहां 2 से divide करना पड़ेगा ठीक है तो इसलिए वैसे कर सकते है लेकिन उसमें गलती होने के chances है इसमें गलती होने के कोई chances नहीं है इसलिए आपको सलाह यह दी जाती है कि आप ऐसा करना ठीक है अब यह तीनों type के एक एक सवाल हमने बता दिये अब आगे कुछ सीखते ही आगे क्या है पहले एक क्यों करते है x square प्लस bx प्लस c type का हमने किया था क्यों कि इसको perfect square होनाते है जब यह denumerator में था तब किया था अगर अब यह question numerator में हो तो आप क्या करोगे इस तरह के question का यह type हो गया और इस type का हम question कैसे करेंगे तो इस तरह के question को करने के लिए क्या है आपको हमने वतार रखा है कि perfect square बनाओगे और perfect square बनाने के लिए भी step सिखा रखे है एक बार इवाज कर लें थोड़ा सा step क्या है perfect square बनाने का make coefficient of x square unity है ना यही था ना coefficient of x square unity यानी 1 है ना दूसरा step क्या था दूसरा step था add and subtract square of coefficient of x square unity यह हमने क्या था unity और दूसरा add and subtract square of half of coefficient of x square of half of coefficient of x यह हमने पहले भी बता दिया है अब भी दुबारा recall करा रहे है ठीक है उसके बाद यह convert हो जाएगा तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि ऐसा अगर होगा तो यह convert हो जाएगा फिर हम formula लगा देंगे तो एक question ही सीधे करके देखने question क्या है हमारा question है कि जैसे यह लिखा है under root x square minus 9x 9 to 18x right x square minus 18x plus 34 ऐसा कुछ तो क्या करोगे x square minus 18x plus 34 integration of dx इस question को करना है तो कैसे करेंगे तो इस question को करने के लिए आपको क्या करना है कि i is equal i is equal to थोड़ा सही है घंका नहीं हो रहा i is equal to integration of this right तो इसको पहले perfect square बनाएंगे और perfect square बनाने के लिए क्या करते हैं हम करते हैं perfect square बनाने के लिए x के coefficient के half का square plus करते हैं और minus करते हैं तो x का coefficient क्या है यहां पर 18 18 का half क्या के जोड़ेंगे 9 9 का square हमें plus करना था और minus करना था तो 9 का square यहां पर हमने 81 plus कर दिया और 81 minus भी कर दिया तो इस क्या मिलेगा dx इस तरह से तो यह हो गया integration of x square x minus 9 का whole square minus 81 में से 34 गया 11 minus 4 क्या हो गया 7 7 हो गया और 7 और यहां पर 7 में से 3 गया तो क्या मिल गया 47 आप इसको लिख सकते हैं क्या under root x minus 9 का whole square minus root 47 का whole square और यह हो जाएगा question कुछ इस तरह का कि अब अब इसमें formula लगा देंगे क्या formula लगाएंगे x by 2 जो है 100 यहनी यह चीज यह चीज का मतलब यह चीज यह चीज का मतलब यह चीज तो इसी तरह यह लिख देंगे x square minus 18 x plus 34 ठीक है plus a square by 2 अगर a square positive है तो यहाँ a square negative है तो हम क्या लिख देंगे negative a square मतलब 47 by 2 अगर यह denumerator में होता तो इसका क्या integration होता तो denumerator में होता तब भी क्या होता है integration x plus जो हैसो मतलब सीधा यह चीज तो आपको यह question करने में बड़ा मजाने वाला है क्योंकि आप सीधे सीधे function देखेंगे और function देखने के साथ ही आपका क्या हो जाएगा answer आ जाएगा तो यह क्या plus c यह हो गया बनाएंगे और perfect square बनाने के पाद हम उसको formula लगा देंगे तो फड़ा फट integrate हो जाएगा चली एक question और लेते हैं और इस question में क्या है यह लिखा है कि 5 minus 5 minus 2x minus x square under root dx अब इसमें भी एक formula ही लगेगा और formula लगाने के लिए क्या करना होगा x के coefficient का square half का square प्लस करना होगा और minus करना होगा लेकिन यहाँ x already minus में है तो पहले इसके coefficient को unity बनाना होगा unity बनाने के लिए minus हमें common लेना पड़ेगा पहले भी हमने कहा था कि most of the students इस minus को root के बाहर common लेते हैं और वहीं पे teacher spoon में काटके 0 रख देगा अगर आप completion में कर रहे हैं तो बहुत फरक तो नहीं पड़ेगा क्योंकि वहाँ तो objective होता है लेकिन spoon में अगर कर रहे हैं तो बहुत फरक पड़ेगा और यहाँ पे क्योंकि बाद में तो minus multiply करना ही होता है तो answer में वैसे कोई तब्दिली नहीं आती बट यह technically wrong है इसलिए ऐसे लिख देंगे अब इसको क्या करेंगे x के coefficient का square प्लस करना है और minus करना है तो यह हो जाएगा minus x square minus 2x plus 1 minus 1 minus 5 already है तो यह मिल करके हो गया कितना dx अब इसको आप लिख देंगे कितना तो यह हो गया root under minus x minus 1 का whole square यह दोनों चीज मिल करके x minus 1 का whole square हो गया वह अगा नहीं होगा वह न अच्छा और फिर यह क्या हो गया minus 6 अब यह root minus को multiply कर देंगे आप तो यह हो जाएगा integration of under root 6 minus x minus 1 का whole square dx इस 6 को आपके लिख सकते हैं क्या तो integration of under root under root 6 का square minus x minus 1 का whole square और अब आप formula लगा सकते हैं क्या formula होगा अब इसके बाद यह होगा x by 2 under root जो हैसो यानि यह जो हैसो क्या मिलेगा जो हैसो का मतलब है 5 minus 2x minus 6 square मिलेगा इस सबको simplify करेगे तो ही त्वाएगा तो सीधे आपको यह लिख देना है और x के बदले यहां क्या है x minus 1 तो x minus 1 by 2 5 minus 2 x minus x square plus a square by 2 यानि 6 a square क्या हो जाएगा 6 और 6 by 2 क्या हो जाएगा 3 और अगर यह denominator में होता तो इसका integration क्या होता sin inverse x minus a by x minus a sin inverse x by a x minus 1 by 6 plus c तो यह answer हो जाता सीधे सीधे आप answer लिख सकते हैं इस तरीके का और आप पड़े की असानी से इस तरह के question को answer कर सकते हैं पहले अभी तक आपके पास यतनी बाते आपने पढ़ी है इवन आपने 18 वीडियो पढ़ी रखा है लेकिन तब भी आप आपकरी question है इस type का कि हम इस type के question को करने के लिए क्या कर सकते हैं थोड़ा सा और देखते हैं माल लेजे कि ऐसा अगर question लिखा हो कि 4 x square plus 8 x minus 1 कुछ इस तरह का dx तो सबसे पहले हम क्या करेंगे 4 को common लेंगे 4 को common लेंगे तो बाहर आके क्या हो जाएगा 2 यह हो जाएगा x square plus 2 x minus 1 by 4 4 कमल लिए हुए अब इसको perfect square बना देंगे उसी तरह से क्या हो जाएगा यहाँ देखे लिख देता हूँ x square plus 2 x plus 1 minus 1 minus 1 by 4 हो जाएगा तो यह हो जाएगा पूरा x plus 1 का whole square under root और यहाँ से मिल जाएगा minus 5 by 4 यानि root 5 by 2 का whole square फिर यही आगया x square minus a square तसली से आपका मुला लगा दीजिए क्या x by 2 x की जगापे x plus 1 है फिर under में जो हैसो यह ही लिख देना है तो यह लिखोगे तो क्या आएगा यह चीज आएगा तो यह चीज आएगा पूरा का पूरा यह चीज नहीं आएगा क्यों? क्योंकि हमने 2 common ने रखा है और इसको simplify करेंगे तो इसको बनाया है ना कि इसको बनाया है इस question को मैं दुबारा करवा रहा हूँ कि आप जब common लेते हैं तो यह original function नहीं बचता यह बचता है तो यह लिखना होगा यहाँ पे ठीक है न? ध्यान रहा है इस बात को इसलिए इस question को हमने दुबारा किया है ठीक है? यह बचेगा ना कि यह बचेगा ठीक है? और plus a square by 2 तो तो a square यहाँ पे क्या होगा? 1 by 4 1 by 4 यहाँ पे a square यह होगा a square क्या होगा यहाँ पे? तो 5 by 4 था 5 by 4 था और 2 से डिवाइट करेंगे तो क्या हो जाएगा? minus 5 by 8 a square by 2 5 by 4 था a square 2 से डिवाइट करेंगे तो 5 by 8 और अगर यह denumerator में होता तो क्या integration होता? तो यह part होता log of x plus 1 और फिर क्या होता? यह जो है so यानि plus under root जो है so जो है so का मतलब फिर यहाँ पे यहीं ची जाएगा x square plus 2x plus 1 by 4 so we can write like this और इस तरीके से आप answer लिख सकते हैं अगर आप 2 से यहाँ पे lcm लेंगे तो बहतर तरीके से answer आ जाएगा और वो answer क्या होगा? यह answer हो जाएगा twice of ध्यान से लेखे यह 2 भी चाहे तो काट सकते हैं यहाँ पे हो जाएगा x plus 1 by 2 और यह हो जाएगा under root 4x square plus 8x minus 1 by 2 और यहाँ पे मिल जाएगा 5 by 8 log of कितना? तो यहाँ पे 2x plus 1 ठीक है? lcm हो जाएगा 2x plus 1 क्योंकि यहाँ पे 2 lcm हो जाएगा और यह हो जाएगा plus under root 4x square plus 8x plus 1 minus थे यहाँ पे minus 1 minus 1 so what will happen? यहाँ पे minus 1 होगा 4x square plus 8x minus 1 और इसमें lcm होगा 2 तो यह 2 जो है वो लॉक के साथ जाकर कि क्या हो जाएगा? minus तो उसमें c लिखने की ज़र्वत c के साथ minus 2 लिखने की ज़र्वत नहीं है अब इस 2 से अगर आप multiply कर दोगे तो यह एक 2 कट जाएगा और यह पूरा का पूरा function रह जाएगा तो आप चाहें तो ऐसे लिख दें चाहें तो ऐसे लिख दें यहाँ भी एक 2 कट जाएगा तो question करने का तरीका इस तरह से है या अभी जो करेंगे तो इसमें से एक 2 और common ले लिजे दो 2 common ले लिजे क्योंकि 4 यहाँ भी है यहाँ भी है तो आप common ले सकते हैं और बागी common लेकर अंसर लिख दिए वो तो common लेना कोई छोटी मोटी बात है वो तो कोई भी कर सकता है उसमें कोई बहुत बढ़ी कलवकारी नहीं है अब इस से related एक और question करते हैं और यह question क्या है यह उसी special type के integration का part है और इस type जो है यह सीखना बहुत जरूरी है इसमें क्या था कि थोड़ा अगर recall कराऊं आपको पहले क्या और question कराऊं इस type के अच्छा ठीक है एक और question कर लेते चलिए आईए दिखें इस type के question क्या है question कि integration of यहाँ पे f dash x और under में f x dx तो कैसे करेंगे तो इसका integration क्या होता है इसका integration होता है कि अगर हम f x को t put करेंगे दिखें से देखिए जड़ा f x को t put कर लो तो क्या होगा f dash x dx क्या हो जाएगा dt हो जाएगा यानि इस f dash x dx के बदले आप क्या लिख सकते हैं dt लिख सकते हैं, तो integration हो जाएगा, क्या under root t dt, under root t dt का मतलब t का power 1 by 2 plus 1 upon 1 by 2 plus 1 plus c, इसका मतलब हो गया कि ये 3 by 2 होगा, जो उपर जाके 2 by 3, t का power 3 by 2 plus c, यानि ये हो गया 2 by 3 fx का power 3 by 2 plus c, तो ये ध्यान रखना है, ये type है, इस type के जब भी question होंगे, तो हम इसको ऐसे करेंगे, यानि कहीं पर भी अगर ऐसा आजाए, finally result क्या है हमारा, कि अगर कहीं पर भी दिखाई दे question ऐसे, कि अंदर में fx root के अंदर हो, और बाहर उसका derivative हो, तो integration करते समय, क्या करना है, 2 by 3, root के अंदर जो function है, उसका power 3 by 2 लिख देना है, plus c लिख देना है, इसको आप as a trick के याद रख सकते हैं, और direct इस्तमाल कर सकते हैं, कैसे direct इस्तमाल करेंगे, आभी नहीं पताता हूं, ध्यान से लिखेंगे, जैसे मालने जैक यह लिखा है, कि integration of 2x minus 1, और यह अंदर में लिखा है, x square, ठीक है, minus x plus 5 dx, अब इस question को करने के लिए, देखें, नीचे यहाँ पे अंदर में, जो root के अंदर है, x square का derivative 2x है, और x का derivative 1 है, यानि यह अगर fx हो, यह fx की जगा पर है, तो यह क्या है, f dash x है, और f dash x dx है, तो इसलिए हम क्या लिख सकते हैं सीधे, सीधे सीधे लिख दिजिए, 2 by 3, x square minus x plus 5 का power 3 by 2 plus 3, यह question का answer, बड़े ही प्यार से, ऐसे आप असाने से लिख सकते हैं, चलिए एक दो और example लेते हैं यह देखिए, i is equal to 3x plus 5, लिखा है, और अंदर में लिखा है, क्या, कि 3x square, right, 3x square minus plus 10x minus 9 dx, अब आप देखिए कि इसका derivative होने के लिए, क्या होना चाहिए, इसका derivative होने के लिए, हमारे पास क्या होना चाहिए, 3x square का derivative कितना होगा, 6x, और 10 का कितना होगा, 10, यानि 6x plus 10 अगर बाहर होता, तो यह पूरा derivative हो जाता, तो क्यों ना हम 2 से multiply कर दें और 2 से divide कर दें, अब यह नीचे वाले का यह जो अंदर में function है, उसका ही derivative है, यह है fx, और यह हो गया fx, हुआ कि नहीं हुआ, यानि क्या answer आजाएगा हमारा, 1 by 2 यह बाहर है already, और इसके बदले लिख देंगे, 2 by 3, fx का power, कितना, fx का power, 3 by 2, plus c, plus c लिख देंगे, तो यह हो जाएगा, plus c, तो आपका answer यह फटा-फटा आजाएगा, यानि within second आप question का answer लिख सकते हैं, खीक है, और यह आपका आजाएगा answer, इस तरीके से आप इस्तिमाल कर सकते हैं, objective question के लिए मैं बता रहा हूँ, इस school में तो आपको, इस question करने के लिए पहले इसको t put करना पड़ेगा, है न, क्या करोगे, यह question अभी दिखाते हैं, जो पीछे क्या है, चाहिए को और example नहीं ले लेता हूं, ऐसी क्या बात है, तो 3 माइनस 15x, ठीक है, 3 माइनस 15x, माइनस x square, ऐसा कुछ, 3x square, 3x square, कुछ ऐसा है, हमारा perfect, बनने के लिए 6x जाए है, 6, 30, 30, so यहाँ पर 30, 30x, और यहाँ पर 7 है, मालने ही, कुछ इस तरह, dx, question आपके सामने format हो रहा है, मैंने पहले भी कहा है, यह question हम instant format करते हैं, और अब उसका फिर जो होता है, वो, आपको, तुरत format होता है, इसलिए तुरत time लेता है, so, क्या कर सकते हैं, इसमें देखिए, इसक derivative अगर करें, तो क्या होगा, हमें चाहिए 6x, और हमें चाहिए कितना, 30, इसको 6 से multiply अगर कर दिया जाए, तो क्या हो जाएगा, हमारी मनो कामना पूरी हो सकती है, तो यहाँ 6 से हमने multiply कर दिया, और 6 से divide कर दिया, तो यह हो जाएगा, 1 by 6, क्या हो जाएगा, और fx का power, या यानि इसका power 7 किसका power यह 7 plus 30x minus 3x square का power 3 by 2 होगा और बाहर में कितना होगा 2 by 3 2 से यह 3 times कट गया यानि answer हो जाएगा 1 by 9 7 plus 30x minus 3x square का power 3 by 2 plus c अगर मालो किसी को इसकूल में करना हो यह तो competition के लिए हमने trick बता दी इसकूल में अगर किसी को यही question करना हो तो ओ कैसे करेगा तो उसके लिए सलाह यह है कि वो इस question को ऐसे कर देगा alternate ऐसे सीधे-सीधे answer लिखे तो हो सकता है teacher नराज हो जाएगा तो आपको क्या करना चाहिए कि आपको ऐसे लिख देना चाहिए 5 minus 6 कोई बड़ी बात नहीं है यह भी ऐसान है और इससे भी लिख सकते हैं थोड़ा उनको proper लेगेगा बात वही है कोई नया नहीं है यह 7 plus 30x minus 3x square को put कर दिया t square ठीक है तो differentiate करेंगे तो क्या हो जाएगा 30 minus 6x dx is equal to 2t dt ठीक है तो यह यह 5 comma ले लिया जाए 6 comma ले लिया जाए त 5 minus x dx is equal to 2t dt अब यह 5 minus x dx के बदले यह 6 ही तरा के डिवाइड है जाएगा तो 1 by 3t dt ऐसा लिख सकते हैं तो वाट विल हैपन कि आप इसको लिखतेंगे इस question को करने के लिए आप यहाँ पे ऐसे लिख देंगे 1 by 3 dx इसके बदले 5 minus 6 dx के बदले लिख देंगे 1 by 3 t dt तो 1 by 3 बाहर आ गया t dt यहार आ गया और इसको आपने क्या put किया हुआ है इसको आपने put किया हुआ है t square तो भी बाहर आके t हो जाएगा यानि t into t t square dt हो जाएगा तो यह हो गया t square dt मतलब क्या हो गया t square का integration t q by 3 यानि क्या हो जाएगा 1 by 9 और प्लस c ठीक है न? t q by 3 प्लस c c लिखना नहीं भूलना है तो यह हो गया 1 by 9 और t q अगर t square इतना है तो t का मतलब इसका power half हो गया और फिर q करेंगे तो उसका power 3 हो जाएगा यानि 7 plus 30x minus 3x square का power 3 by 2 plus c यह answer आजाएगा यानि answer को दुबारा लिखते दावनी चाहिए है थोड़ा तेंदेश्टर लग रहा है answer आजाएगा 1 by 9 और function क्या है हमारा 7 plus 30x minus 3x square का power 3 by 2 plus c same answer है तो यह थोड़ा प्रोपर लएगा और यह direct है इस direct में क्या हम चाहते हैं आप से हम चाहते हैं कि आप question देखें और coefficient को सिर्फ decide करें कि क्या coefficient आएगा function का nature पता चल जाए तो power 3 by 2 होगा option में आपको बहुत ज़्यादा variety की गुंजाईच नहीं है या तो coefficient में फरक रहेगा या function में फरक रहेगा function आपको पता चल चुका है तो अगर coefficient में फरक रहेगा तो आप असानी से उस फरक को मिटा सकते हैं क्योंकि आप यहां judge कर पाएंगे कि क्या होगा है ना अब इस तरह के questions को करने के बाद एक का तरीका यह आता है कि अगर function ऐसा हो bx plus q under root x square plus bx plus c आपके दिमाग में आ रहा होगा कि यह बताइए कि यहां तो जैसे हम अंदर वाले का बाहर derivative सिधा सिधा था तो आप लगा पा रहे थे जरूरी थोड़े नहें कि बाहर में जो भी हो वो exact उसका derivative हो उसमें plus minus कुछ और भी तो हो सकता है तो ऐसी स्थिती में क्या करें तो ऐसी स्थिती में यानि इस type का हो और इसका यह perfect derivative नहीं हो यानि यह तो if x हो लेकिन यह perfect f dash x नहों बलकि कुछ और हो यह f dash x plus minus c हो कुछ ऐसा तो क्या करें ऐसे question को करने के लिए क्या करना चाहिए तो ऐसे question को करने के लिए मैं आपको बता दूं कि वही formula लगाना चाहिए जो हमने पहले आपको सिखाया हुआ है कि px plus q को arrange करें a into derivative of dy dx of x square plus bx plus c यानि quadratic plus b और coefficient को फिर हम क्या करेंगे coefficient को फिर हम equate करके और b की value निकालते थे पहले बता रखा है और फिर उसके बाद integrate करेंगे तो पहले part में तो derivative आएगा तो पीछे वाला जो concept लगा रहे थे लग जाएगा दूसरे part में सिर्फ एक constant आएगा और ये function बच जाएगा तो इसको हम फिर perfect require करके और question को फिर दुबारा वापस कर सकते हैं तो आईए एक question करके देखते हैं है ना कैसे ये लिखा है 2x plus 3 2x plus 3 या 2x plus 5 लिख देता हूँ 2x plus 5 ये लिखा है और integration of यहाँ पे लिखा है x square minus 2x plus 5 ऐसा कुछ देख तो आप क्या करेंगे अब यहाँ पे 2x plus 5 बचल तो ये कैसे करेंगे तो हमने कहा कि इस function को आपको क्या करना है rearrange करना है तो नीचे इसका derivative यानि function को 2x plus 5 को वैसे तो और लिख किया जा सकता है लेकिन हमें लिखना है a 2x minus 2 plus b अब अगर आप compare करेंगे तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे आ जाएगा 2x ध्यान से देखे 2x 2ax तो x के coefficient यहाँ से 2a मिलेगा और यहाँ से 2 यानि a आ जाएगा 1 comparing like coefficient like coefficient तो क्या हो जाएगा a is equal to 1 आ जाएगा क्योंकि 2a 2 आ जाएगा यहाँ से देखे यह 2 into a 2a और यहाँ पे 2 अब b क्या आएगा like coefficient को compare करोगे तो यहाँ मिल जाएगा 2a is equal to 2 and constant कहां से कहां तक आएगा यहाँ से minus 2a और plus b minus 2a plus b is equal to कितना 5 तो यह क्या हो जाएगा a अगर 1 रखनो तो यह हो जाएगा minus 2 plus b is equal to 5 यानि b is equal to क्या हो जाएगा 7 तो a 1 और b 7 आ गया यानि 2x plus 5 को आप लिख सकते हैं a के 20 आ गया this plus 7 यह कोई बड़ी कलाकारी नहीं है यहाँ पे भी 7 को 5 को minus 2 plus 7 लिखा जा सकता था और minus 2 क्यों लिखा जा सकता था क्योंकि यहाँ पे हमारी requirement है तो these all work can be done orally and mentally no need to do all these things यह सारी पूरी कहानी लिखने के जरुवत नहीं है मतलब integration में साफ साफ हमें क्या लिखना है integration में हमें लिखना है अब जो हमारा integration है वो आ गया कितना integration जो है वो आ गया ऐसा कि 2x plus minus 2 plus 7 यह पूरा चीज हो गया into integration यह x square minus 2x plus 5 dx तो आप क्या करेंगे अब इसको आप separate करें तो यह भाग हो जाएगा कि 2x minus 2 into under root x square minus 2x plus 5 dx और दूसरा पार्ट क्या हो जाएगा 7 times of this 7 बाहर लिख देता हूं under root x square minus 2x plus 5 dx अब यह दो पार्ट हो गया तो दो पार्ट होने से फायदा क्या हो यह तो आपको पिछे pattern हमने बताया था कि यह जो है वो क्या है यह है fx और यह इसका हो गया f dash x derivative है तो इसको आप direct लिख सकते हैं क्या x square minus 2x plus 5 to the power 3 by 2 और coefficient क्या आता है जी 2 by 3 plus 7 और इसको करने के लिए क्या करते हैं perfect square बनाते हैं तो यह एक अलग segment हो गया तो यह लिख देंगे integration of इसको perfect square बनाओगे तो क्या लिखोगे x square minus 2x plus 1 plus 4 यानि x minus 1 का whole square 4 बचेगा उसको 2 square लिख सकते हैं dx तो अब यहाँ पे formula लगा सकते हैं और यह पहले वाला चीज एजटी जब रहेगा 2 by 3 x square minus 2x plus 5 to the power 3 by 2 plus 7 into अब यह formula लगाएंगे तो क्या लिख देंगे x minus 1 by 2 under root x square minus a square यानि इसको simplify करोगे तो ही तो आएगा तो सीधे लिख देंगे x square minus 2x plus 5 plus a square by 2 a square का मतलब 4, 4 by 2, 2 और अगर यह denominator में होता तो इसका क्या integration होता यानि log of x minus 1 plus under root जो है so as it is x square minus 2x plus 5 plus c ठीक है तो finally यह answer आपका आगया कि answer क्या आगया integration का i is equal to 2 by 3 x square minus 2x plus 5 to the power 3 by 2 plus यह हुआ 7 by 2 x minus 1 into under root x square minus 2x plus 5 right plus 7 to the power 14 log of x minus 1 plus under root x square minus 2x plus 5 plus c और यह हो गया answer तो इस तरीके से हम इस तरह की question को कर सकते हैं i hope आपको यह समझ में आ गया होगा यह सारे patterns इसमें बहुत सारे pattern एक साथ cover कर लिए और इस सारी patterns का जवाब जो है वह आपको समझ में आ गया होगा और इन सब question को हम बड़े ही असानी से कर सकते हैं तो question को असानी से कर सकते हैं और question को बड़े ही तरी all the best ठीक है आप कर लिजिए इसको और कोई दिक्कत हो तो किरा में लिखी ज़रूर